Hello everyone, welcome to Adda247 class 9th and 10th YouTube channel. आज के सेशन में algebra में जितनी भी आइडेंटिटीज यूज होती है उन सभी आइडेंटिटीज को आज हम स्टडी करेंगे और देखेंगे उनका एप्लीकेशन करके कैसे कैलकुलेशन को इजी हम बना सकते हैं। तो जुड़े रहिएगा मेरे साथ इस पूरे वीडियो में। शुरुआत करते हैं सबसे पहले algebraic identities के साथ। तो बात करें अगर आइडेंटिटीज की, तो आइडेंटिटीज सबसे टोटल देखो, टोटल आपको बता देता हूं algebra के अंदर आप बेसिकली कितनी आइडेंटिटीज पढ़ते हो सर? एट आइडेंटिटीज पढ़ते हैं। उन एट आइडेंटिटीज में से सबसे फर्स्ट आइडेंटिटी जो आप छोटी क्लासेस में पढ़ते हुए आते हो कि x प्लस वाई का अगर होल स्क्वायर किया जाए तो वो कैसे होता है। अब इन आइडेंटिटीज को आप रटना मत, आप ऐसे याद रखना कि सर अगर first term plus second term लिखा जाता है उसका स्क्वायर किया जाए तो हम कैसे करते हैं सर, फर्स्ट टर्म का स्क्वायर फिर सेकंड टर्म का स्क्वायर और बीच में अगर प्लस का साइन है तो फर्स्ट टर्म को सेकंड टर्म से मल्टीप्लाई करके उसका डबल कर देना है। तो टू एक्स वाई, फर्स्ट टर्म को सेकंड टर्म से मल्टीप्लाई करके उसका डबल कर देना है, प्लस है तो प्लस का साइन लगा दिया। अब इसी का जस्ट इनवर्स हो जाता है अगर प्लस की जगह माइनस आ जाए तो, तो प्लस की जगह अगर माइनस आ जाए तो सेकंड आइडेंटिटी बन जाती है कि सर अगर फर्स्ट टर्म में से सेकंड टर्म को माइनस करके उसका स्क्वायर पूछा जाए तो, तो करना वही है कि सर पहले फर्स्ट टर्म का स्क्वायर फिर सेकंड टर्म का स्क्वायर, ये दोनों तो प्लस में रहेंगे। फिर हम कैसे कर रहे थे कि सर फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म का मल्टीप्लाई और उसका क्या करना होता है डबल। तो फर्स्ट टर्म को सेकंड टर्म से मल्टीप्लाई और उसका क्या कर दिया हमने डबल, बीच में माइनस का साइन था तो माइनस लगा दिया, ये आइडेंटिटी तैयार हो गई, सेकंड आइडेंटिटी। ठीक है, अब थर्ड आइडेंटिटी आपकी क्या कहती है कि सर अगर फर्स्ट टर्म का स्क्वायर में से सेकंड टर्म का स्क्वायर माइनस किया जाए तो क्या होगा सर, अगर फर्स्ट टर्म के स्क्वायर में से सेकंड टर्म का स्क्वायर माइनस करते हैं तो क्या करते हैं कि एक बार फर्स्ट टर्म को सेकंड टर्म के साथ एक बार प्लस करके लिख देते हैं और एक बार फर्स्ट टर्म को सेकंड टर्म के साथ माइनस करके लिख देते हैं। तो एक बार फर्स्ट टर्म हमारे पास एक्स है, सेकंड टर्म वाई है, ठीक है, उसका फर्स्ट टर्म का स्क्वायर हो रहा है, सेकंड टर्म का स्क्वायर हो रहा है, तो उस केस में हम लिखते हैं एक बार फर्स्ट टर्म एक्स और सेकंड टर्म वाई का प्लस करके लिख दिया और एक बार फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म को माइनस करके लिख दिया, ये थर्ड आइडेंटिटी हमारी तैयार हो जाती है। अब इसी तरह से फोर्थ आइडेंटिटी आपकी कहती है कि सर अगर देखो x प्लस ए को x प्लस बी से मल्टीप्लाई किया जाए तो उसको हम कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, बहुत ही सिंपल है। देखो डिफरेंस देखो इसमें क्या है कि इस आइडेंटिटी में होता क्या है कि आपके पास फर्स्ट टर्म जो होती है ना वो सेम होती है, दोनों ब्रैकेट्स में अगर आप देखोगे तो फर्स्ट टर्म दोनों में सेम है, सेकंड टर्म दोनों में डिफरेंट डिफरेंट है, एक में ए है तो दूसरे में बी है। तो करते कैसे कि सर करना वही है, फर्स्ट टर्म का पहले किया square, second term different different थी ना तो इस बार इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दिया, मल्टीप्लाई करके लिख दिया, करेक्ट। फिर उसके बाद कि sir first term as it is लिखी और सेकंड जो दोनों में डिफरेंट डिफरेंट टर्म थी दोनों को ऐड करके हमने यहाँ पे लिख दिया, तो a plus B ये इसका फॉर्मूला तैयार हो गया, ये आइडेंटिटी बन गई। तो ये थी हमारे पास फर्स्ट फोर बेसिक आइडेंटिटीज। इसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट फिफ्थ आइडेंटिटी की, वो क्या कहती है कि सर अगर x plus y plus z का होल स्क्वायर, अभी तक हमने जितनी आइडेंटिटीज पढ़ी थी उसमें दो दो टर्म्स थी, फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म। अब की बार कितनी टर्म्स है सर? थ्री टर्म्स हैं। तो अगर x plus y plus z three terms का स्क्वायर किया जाए तो वो किसके इक्वल होता है? इसे पहले फर्स्ट टर्म का स्क्वायर, फिर सेकंड टर्म का स्क्वायर, फिर थर्ड टर्म का स्क्वायर, करेक्ट। फिर उसके बाद फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म का मल्टीप्लाई, उसका डबल, उसका डबल, फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म का मल्टीप्लाई, उसका डबल, कि सर सेकंड टर्म और थर्ड टर्म का मल्टीप्लाई फिर उसका डबल, तो सेकंड टर्म और थर्ड टर्म का मल्टीप्लाई उसका डबल, कि फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का मल्टीप्लाई, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का मल्टीप्लाई उसका डबल कर दिया इजीली। इस तरह से हम ये आइडेंटिटी फिफ्थ को बताते हैं। अब इस आइडेंटिटी के कुछ और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट फॉर्म्स हैं, अभी मैं थोड़ी देर में पहले आपको सभी आइडेंटिटीज बताने के बाद इसकी और भी डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स भी आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट सिक्स्थ आइडेंटिटी की अगर हम बात करें तो अब ये अभी तक हमने स्क्वायर्स वाली आइडेंटिटीज पढ़ी थी, अब जो आइडेंटिटी है ये कौन सी है कि सर क्यूब वाली आइडेंटिटी है, कि अगर हम x plus Y का क्यूब लिखते हैं तो प्लस का साइन है, करना वही है कि सर क्यूब लिख रहे हो ना तो पहले फर्स्ट टर्म का क्यूब, सेकेंड टर्म का क्यूब, बीच में प्लस का साइन है तो दोनों प्लस प्लस के लिख दिया हमने। फिर उसके बाद कि सर अगर ब्रैकेट x plus Y का है तो x plus y as it is लिखा, कि अब क्यूब था तो फर्स्ट और सेकंड टर्म को मल्टीप्लाई करना है थ्री के साथ। पहले हम जब स्क्वायर कर रहे थे तो फर्स्ट और सेकंड टर्म का मल्टीप्लाई करके उसके आगे उसका डबल कर रहे थे, तो इस बार थ्री टाइम्स कर देंगे, यानी कि three x y, three x y लिख दिया। अब अगर इसी आइडेंटिटी में प्लस की जगह माइनस कर दिया जाए तो x माइनस वाई का होल क्यूब बन जाता है। करना वही है कि सर फर्स्ट टर्म का क्यूब, सेकेंड टर्म का क्यूब, सेकेंड टर्म का जब क्यूब हो रहा है तो जिसकी, जिस वेरिएबल के आगे माइनस है ना, वो जब भी आएगा उसके आगे हमेशा माइनस साइन आएगा, वो जब भी आएगा उसके आगे हमेशा माइनस का साइन आ जाएगा। अब x माइनस वाई लिखा हुआ था ब्रैकेट, तो x माइनस वाई आपने लिखा, फिर फर्स्ट और सेकंड टर्म का मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई किया, क्यूब था तो आगे थ्री टाइम्स कर दिया। मैंने कहा ना जब भी y आएगा, अब, अब y जब भी आएगा उसके आगे माइनस का साइन था, तो देखो y यहाँ पे आया क्यूब की फॉर्म में माइनस आ गया, यहाँ पे y आया ये भी क्यूब की फॉर्म में माइनस आ गया, यहाँ पे भी y आया इसके आगे भी माइनस आ गया। तो इस तरह से आपकी ये माइनस वाली आइडेंटिटी भी तैयार हो जाती है, आप इनको ईजिली लर्न कर सकते हो, ठीक है। अब जो सबसे लास्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है वो कहती है कि सर अगर x क्यूब फर्स्ट टर्म का cube, y cube second term का क्यूब, थर्ड टर्म z का क्यूब अगर लिखा जाता है, फिर minus three x y z अगर लिखा जाता है, तो ये इक्वल होता है कि first term plus second term plus third term, x plus y plus z, bracket में x square plus y square plus z square, यानी कि फर्स्ट टर्म का स्क्वायर, सेकेंड टर्म का स्क्वायर, थर्ड टर्म का स्क्वायर, फिर first term into second term, first term into second term, फिर सेकेंड इंटू थर्ड और फिर थर्ड इंटू वन।
और जब भी मल्टीप्लाई किया तो माइनस का साइन लगा दिया। पहले क्या किया कि sir first term, second term, third term तीनों को प्लस करके लिख दिया, प्लस करके लिख दिया। फिर फर्स्ट टर्म का स्क्वायर, फिर सेकंड टर्म का स्क्वायर, थर्ड टर्म का स्क्वायर लिख दिया। फिर फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट और सेकंड का मल्टीप्लाई, और जब भी मल्टीप्लाई हो रहा है दो डिफरेंट टर्म्स का तो उसके आगे माइनस का साइन लगना है, तो एक्स और वाई माइनस, माइनस का एक्स वाई, वाई और जेड का मल्टीप्लाई आगे माइनस, माइनस का वाई जेड, एक्स और जेड का मल्टीप्लाई आगे माइनस, तो माइनस का एक्स जेड। आइडेंटिटी तैयार हो गई। अब इस आइडेंटिटी के अपने भी और डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स हैं, अभी हम उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले मैंने जैसा कि कहा था आइडेंटिटी नंबर फाइव, टोटल एट आइडेंटिटीज अभी तक हमने पढ़ ली। अब आइडेंटिटी फाइव के और भी डिफरेंट फॉर्म्स हैं, उन्हें भी हम देख लेते हैं। जैसे x plus y plus z का होल स्क्वायर अगर लिखा हुआ है, अगर सपोज आपसे बोला जाता कि आप x minus y plus z इसका स्क्वायर बताओ, तो आप कैसे करते? कुछ नहीं है, प्लस की जगह माइनस हो गया, तो फिर क्या आप इसको आइडेंटिटी के यूज करते हुए लिख सकते थे? लिख सकते थे। कैसे? कि सर अगर फर्स्ट टर्म बोलता है ना, फर्स्ट टर्म तो x है, तो x फर्स्ट टर्म का स्क्वायर, फिर प्लस, प्लस कहता है प्लस, सेकंड टर्म अब की बार पहले y थी तो y स्क्वायर लिखा था, अब की बार माइनस का y है, माइनस y है, तो आप कहोगे सर माइनस y का स्क्वायर। देखो अब यहाँ पे सेकंड टर्म आपके पास माइनस का y हो चुकी है, तो जहां कहीं पे भी सेकंड टर्म आप वर्ड यूज करोगे ना, वहां पे माइनस का y लिखना है आपको। थर्ड टर्म इज प्लस का z, तो प्लस z इसका स्क्वायर प्लस टू इंटू आप क्या करते हैं सर, फर्स्ट और सेकंड टर्म का मल्टीप्लाई और उसका डबल, तो फर्स्ट और सेकंड टर्म का मल्टीप्लाई मैंने किया sir, first term is x, second term is minus का y, इसका मल्टीप्लाई और उसका डबल कर दिया, फिर प्लस टू इंटू सेकेंड और थर्ड टर्म का मल्टीप्लाई, तो सेकेंड टर्म माइनस का y, third term is z, इसका मल्टीप्लाई कर दिया। फिर उसके बाद कि सर फर्स्ट और लास्ट टर्म का मल्टीप्लाई और उसका डबल, तो two into x into z, ये हमने लिख दिया। अब इनको थोड़ा सा सॉल्व करके लिख दो तो आपके पास आइडेंटिटी इसकी भी तैयार हो जाएगी, ये आइडेंटिटी की डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स बन जाएगी। सर ये एक्स स्क्वायर, ये माइनस का स्क्वायर करेंगे तो प्लस ही रहेगा और वाई स्क्वायर प्लस ये z square minus two x y minus two y z plus का टू एक्स जेड, ये आइडेंटिटी बन गई। क्लियर? अब इसी तरह से अगर सपोज आपसे ये बोला जाता कि सर x माइनस वाई या प्लस वाई और माइनस जेड, इसका स्क्वायर आपसे पूछा जाता, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि इस आइडेंटिटी के थ्रू हेल्प से आप इसका स्क्वायर कैसे लिखते हैं, इसका स्क्वायर कैसे लिखते हैं, ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये आइडेंटिटी फाइव के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स इस तरह से आप तैयार कर सकते हो। ओके, तो अब बात करें अगर आइडेंटिटी नंबर एट की, इसका इंपॉर्टेंस देखें तो अगर आपके पास x cube plus y cube plus z cube minus three x y z के फॉर्म अगर आपको दिखती है, तो आप सबसे पहले चेक करते हो कि सर अगर X plus Y plus Z, यानी कि first three, first term, second term और थर्ड टर्म, तीनों टर्म्स का सम अगर सपोज जीरो के इक्वल आ जाए, अगर ये जीरो के इक्वल होता है तो इसका मतलब सर ये पूरी टर्म कितनी है, जीरो है। तो जीरो से किसी को भी मल्टीप्लाई करो तो सर वो जीरो ही रहता है। तो अगर first term plus second term plus third term, इन तीनों का टर्म्स का सम कितना हो जाए, जीरो हो जाए, तो उस केस में ये आइडेंटिटी को हम ऐसे लिखते हैं कि sir x cube plus y cube plus z cube is minus three x y z is equal to zero. अब अगर इस थ्री एक्स वाई जेड को उधर लेके चला जाऊं तो हमारे पास बन जाता है sir x cube plus y cube plus z cube is equal to three x y z. ये फॉर्म तैयार हो जाती है जो अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है इस आइडेंटिटी का ये फॉर्म कि अगर हमारे पास कभी x plus y plus z equal to zero हो जाए तो उस केस में x cube plus y cube plus z cube is equal to क्या हो जाता है, थ्री एक्स वाई जेड। इस पर बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, लर्न करना है आपको, ठीक है बच्चों। तो ये आइडेंटिटी एट थी, सबके हमने डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स देखे। अब हम इनके एप्लीकेशन देखते हैं कि कैसे हम इनका एप्लीकेशन करते हैं, कैसे कैलकुलेशंस को हम ईजी बनाते हैं। जैसे देखो, अगर आपको 102 का स्क्वायर अगर बोला जाता है तो आप कैसे करोगे कि हमें सर पूछा गया कि आप 102 का स्क्वायर करके बताओ, यही तो पूछा जाता है हमसे, ठीक है। तो हम कैसे करेंगे सर, एक तरीका तो ये हो गया कि मैं 102 को मल्टीप्लाई करूं सर 102 से, लेकिन सर इसको मल्टीप्लाई करूंगा, पहले यहाँ पे लिखूंगा, फिर एक ये क्रॉस लगा के, फिर यहाँ पे नीचे दो क्रॉस लगा के इन सबको लिख के ऐड करूंगा, यही तरीका होगा। एक तो ये तरीका, लेकिन मैं ऐसे नहीं करूंगा, मैं यूजिंग आइडेंटिटी इसको बहुत ईजिली सॉल्व कर सकता हूँ। कैसे कि सर अगर 102 का स्क्वायर आप कहते हो तो 102 का जो स्क्वायर है, क्या हम 102 को ऐसे पढ़ सकते हैं कि सर ये 100 प्लस 2 लिखा जा सकता है, इसका स्क्वायर कर सकता हूँ। देखो जो भी नंबर है आप उसके नियरेस्ट टेंस का नंबर देखो, टेंस प्लेस वाला नंबर देखो, जैसे 102 जो था तो 102 को मैं पढ़ सकता था कि सर 100 प्लस 2, 100 का स्क्वायर करना ईजी है। अब आप जरा देखो, ये एक तरह से आपको दिखेगा कि सर ए प्लस बी के होल स्क्वायर की तरह, कि अगर मैं आइडेंटिटी लिखूं सर ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो वो इक्वल होता है ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर के। तो यहाँ पे अगर इसका कंपैरिजन किया जाए तो ए की जगह आपको लिखा हुआ दिखेगा सर क्या 100, बी की जगह आपको लिखा हुआ दिखेगा क्या कि सर 2, बी की जगह 2। तो अगर इस आइडेंटिटी में ए की जगह 100 और बी की जगह 2 लिख दिया जाए तो क्या ये आइडेंटिटी सॉल्व के थ्रू इसका कैलकुलेशन हो जाएगा कि सर अगर आप लिखते हो 100 प्लस 2 का स्क्वायर तो ए की जगह 100, 100 इसका स्क्वायर प्लस 2 इंटू ए की जगह सर 100, बी की जगह आपने लिखा सर 2, फिर प्लस बी की जगह आपने लिख दिया कि सर 2 इसका स्क्वायर। इसको सॉल्व कर लें तो सर 100 प्लस 2 को मैं 102 इसका स्क्वायर पढ़ सकता हूं और 100 का स्क्वायर करूंगा तो ये आएगा कि सर 1000 आ गया।
plus two into two four और दो जीरो हंड्रेड प्लस टू का स्क्वायर कि सर ये फोर। अब इन सबको इजीली आप ऐड कर सकते हो कि सर देखो यूनिट प्लेस पे जीरो जीरो फोर तो क्या आ गया फोर, फिर उसके बाद जीरो और जीरो जीरो, फिर फोर और जीरो फोर, फिर जीरो और ये one, one zero four zero four. कितना इजीली आपने इसको कैलकुलेट कर लिया आइडेंटिटी की हेल्प से। कहाँ आप इसको लॉन्ग मेथड से मल्टीप्लाई कर रहे होते, लेकिन इसको इजीली आपने इसका मल्टीप्लिकेशन करके आंसर बता दिया कि वन जीरो टू का स्क्वायर वन जीरो फोर जीरो फोर होगा। अमेजिंग है। और करके देखें, ऐसे और एग्जांपल्स करके देखें। जैसे देखो अगर आपको 98 का क्यूब बोला जाता है तो आप सबसे पहले सोचोगे कि 98 कौन से टेंस प्लेस वाले ऐसे टेंस के कौन से नंबर के आसपास आपको दिखता है, तो आप इजीली पकड़ लोगे सर 98 जो है ना वो 100 से दो कम है। तो सबसे पहले मैंने कहा कि सर अगर आप 98 का क्यूब पूछ रहे हो तो मैं इसे कह सकता हूं कि सर ये 100 माइनस टू और इसका क्यूब लिखा जा सकता है, करेक्ट। अब 100 माइनस टू का क्यूब अगर आपने लिखा तो इसमें मैंने देखा कि सर a माइनस बी के होल क्यूब वाली आइडेंटिटी दिखती है मुझे। A माइनस बी के होल क्यूब की आइडेंटिटी अगर कहूं तो फर्स्ट टर्म a उसका cube minus second term b उसका cube minus three into first term a second term b then bracket में सर a माइनस बी। यही तो आइडेंटिटी अभी हमने पढ़ी थी, लर्न करी थी ना। तो यहां पे अगर इसको कंपेयर किया जाए तो आप देखो कि सर ए की जगह क्या लिखा हुआ दिखता है मुझे 100 और बी की जगह क्या लिखा हुआ दिख रहा है आपको सर 2। तो इस आइडेंटिटी के अंदर ए की जगह 100 और बी की जगह अगर 2 लिख दिया जाए तो क्या आपके पास 98 का क्यूब कैलकुलेट हो सकता है। देखो सर 98 का क्यूब अगर मुझे कैलकुलेट करना है तो मैंने इसको लिखा 100 माइनस टू और इसका क्यूब, यानी कि ए की जगह सर 100 और इसका क्यूब माइनस बी की जगह आपने कहा सर 2 इसका क्यूब माइनस का 3, ए की जगह सर 100 बी की जगह सर 2 और ए माइनस बी यानी कि सर 100 माइनस टू, ये आपने पुट किया। अब जरा इसको कैलकुलेट कर लो कि सर देखो 100 का क्यूब करूंगा तो one two three four six, one two three four five six, six zeros आ जाएगी। कि सर दो जीरो का क्यूब करूंगा तो दो जीरोस को तीन बार मुझे लिख देना है, एक बार ये दो बार ये तीन बार लिख दिया। अच्छा दो का क्यूब क्या होता है कि सर दो इंटू दो इंटू दो एट हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, दो जीरो है तो ये दो जीरो, नाइन, नाइन्टी एट ये आ गया। अगर इसे हम सॉल्व करें तो one two three four five six minus का एट, इसको मल्टीप्लाई कर दें तो सर 98 को 6 से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले तो दो, दो जीरो, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट का एट कैरी फोर, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर और फोर ऐड करूंगा तो कितना आएगा सर फिफ्टी एट। अब माइनस माइनस वाले नंबर्स तो आप इजीली ऐड कर सकते हो, तो ये क्या लिखा हुआ है sir one two three four five six minus ये कितना हो गया सर फाइव एट एट जीरो एट। अब आप इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर लो कि सर रफ में देखो करके देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, और क्या माइनस करना है इसमें से कि sir eight zero eight eight zero eight then eight और ये फाइव, करेक्ट। तो टेन में से एट माइनस करोगे तो कितना आएगा कि सर टू माइनस हुआ एक, नाइन में से जीरो नाइन, नाइन में से एट वन, नाइन में से एट वन, नाइन में से फाइव फोर, नाइन में से ये नाइन, तो nine four one one nine two, nine four nine four one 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 nine two, ये इसका आंसर आ जाएगा। सिंपल। 98 का क्यूब आपने कितना इजी आइडेंटिटीज की हेल्प से कैलकुलेट कर लिया, नहीं तो कहाँ आप 98 into ninety eight into ninety eight three times आप मल्टीप्लाई कर रहे होते। इजी है ना। चलिए अगले पे बात करते हैं। अच्छा, अब आपको अगर 103 को 97 से मल्टीप्लाई करने बोल दे तो आप कैसे करोगे सर? देखो 103 को मुझे मल्टीप्लाई करने 97 से बोलता है तो मैं ऐसे पढ़ूंगा कि सर 103 कैसे बेस में लिखा जाए कि हम इसे कह सकते हैं सर 100 प्लस थ्री कहा जा सकता है। 97 को हम कह सकते हैं कि सर ये 100 माइनस थ्री की फॉर्म में देखा जा सकता है। तो देखो सर फर्स्ट टर्म दोनों में सेम, सेकंड टर्म दोनों में सेम, एक में प्लस एक में माइनस, तो देखते ही कौन सी आइडेंटिटी याद आती है। Sir identity number three, identity number three क्या कहती थी सर? अगर x minus y, x plus y को अगर हम x minus y से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो इक्वल होता है x square minus y square के। याद आया? तो यहाँ पे आप देखोगे सर x की जगह क्या लिखा हुआ है सर हंड्रेड, y की जगह क्या लिखा हुआ है कि सर थ्री। तो हंड्रेड का स्क्वायर आप अगर आइडेंटिटीज की हेल्प से यहाँ पे लिखोगे सर ये आप कह, कहते हो hundred plus three into hundred minus three, कि सर x की जगह हंड्रेड लिख दिया, y की जगह थ्री लिख दिया, तो एक बार hundred plus three into hundred minus three, इसी की वैल्यू तो मुझे आइडेंटिफाई करनी है ना, इसी की वैल्यू तो हमें कैलकुलेट करनी है। तो हम लिख देते हैं सर इसको एक बार फर्स्ट टर्म यानी कि x का स्क्वायर यानी कि हंड्रेड का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर यानी कि सर थ्री का स्क्वायर, करेक्ट। अब हंड्रेड का स्क्वायर अगर आप करोगे तो वन टू थ्री फोर जीरो और नाइन थ्री का क्यूब अगर हम थ्री का स्क्वायर है, सॉरी यहाँ पे क्या है इसका स्क्वायर होता है, तो थ्री का स्क्वायर हम करेंगे तो नाइन आएगा। तो अब सर टेन थाउजेंड में से टेन थाउजेंड में से अगर नाइन को सब्ट्रैक्ट कर दें तो हमारे पास क्या आएगा सर, टेन में से नाइन माइनस होगा तो बचेगा हमारे पास वन, यहाँ पे आया वन, यहाँ पे आया नाइन, यहाँ पे आ गया नाइन, यहाँ पे आ गया नाइन, तो नाइन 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 वन ये इसका आंसर हो जाता। नहीं तो आप कहा कि सर वन जीरो थ्री को मैं मल्टीप्लाई कर रहा होता नाइन्टी सेवन से, इस तरह से करता तो अभी तक तो सॉल्व ही कर रहा होता सर।
लेकिन यहाँ पे तो हमने आंसर भी निकाल दिया 9991, ईजी है। चलो ये आइडेंटिटीज़ के हेल्प से हम एप्लीकेशन इसका करते हुए कितना इजीली कैलकुलेशंस को कर सकते हैं। देखो अब आपसे अगर सपोज ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि सर कभी भी फर्स्ट टर्म का क्यूब, सेकंड टर्म का क्यूब, थर्ड टर्म का क्यूब, कभी भी इस तरह का आपसे पूछ लिया जाए तो आप सबसे पहले क्या किया करो, इसमें आप फर्स्ट टर्म आपके पास क्या है, फर्स्ट टर्म आपके पास 11 है, सेकेंड टर्म आपके पास क्या है कि सर 7 है, और थर्ड टर्म आपके पास क्या है, सेकेंड टर्म माइनस का 7 है, और थर्ड टर्म क्या है हमारे पास माइनस का 4 है। तो आप सबसे पहले फर्स्ट थ्री टर्म्स का ऐड करके देखो, तीनों को ऐड करके देखो। याद करो जरा आइडेंटिटी नंबर 8, मैंने स्पेशल फॉर्म उसकी बताई थी ना कि आपके पास अगर कभी भी क्यूब्स की फॉर्म में इस तरह से दे दिया जाए तो आप सबसे पहले क्या करते हो कि sir A plus B plus C मैं कैलकुलेट करता हूँ। अब a plus B plus C की जगह एक्स वाई जेड भी आप यूज कर सकते हो। तो a की वैल्यू दैट इज 100, b की वैल्यू माइनस का 7, c की वैल्यू माइनस का 4। अगर सॉल्व करूंगा तो ये आएगा कितना, 0। तो हमने स्पेशल फॉर्म याद करी, अभी पढ़ी थी कि सर अगर first term plus second term था प्लस थर्ड टर्म तीनों का सम अगर 0 के इक्वल हो तो हम कहते हैं सर फर्स्ट टर्म का क्यूब माइनस सेकेंड टर्म का क्यूब माइनस थर्ड टर्म का क्यूब, या first term a plus B plus C का क्यूब किसके इक्वल होता है कि सर थ्री ए बी सी के इक्वल होता है। याद आया? तो अब अगर मेरे से पूछा जाता है कि सर अगर आपको 11 का क्यूब करना है प्लस बी की जगह मैं माइनस सेवन का क्यूब लिख दूं प्लस सी की जगह मैं माइनस का 4 इसका क्यूब लिख दूं तो वो इक्वल होगा किसके, सर 3 इंटू ए की जगह सर 11, बी की जगह सर माइनस का 7, सी की जगह सर माइनस का 4 लिख दिया जाए। तो सॉल्व करके देखो ज़रा सर, देखो माइनस से माइनस मल्टीप्लाई करते हो तो प्लस हो जाएगा। अच्छा अब मैं कैसे मल्टीप्लाई करूं जिससे कैलकुलेशन इजी हो सकती है, जिससे कैलकुलेशन इजी हो सकती है। तो देखो सेवन इंटू इलेवन कर दिया जाए, सेवन इंटू इलेवन कर दिया जाए तो ये हो जाएगा 77, थ्री इंटू फोर किया जाए तो ये हो जाएगा 12। तो 12 को अगर 77 से मल्टीप्लाई कर दें तो सर ट्वेल्व सेवन ज़ा एटी फोर का फोर, एटी फोर का फोर कैरी एट, ट्वेल्व सेवन ज़ा एटी फोर, एटी फोर में एट अगर ऐड करूंगा तो कितना हो जाएगा 92, तो 924 ये इसका आंसर हो जाएगा। इजीली आपने कैलकुलेट कर दिया। तो देखा कहाँ आप 11 का क्यूब फिर 7 का क्यूब प्लस 4 का क्यूब आप करके फिर उनको ऐड और सब्ट्रैक्ट कर रहे होते, तो यहाँ पे इजीली हमने आइडेंटिटीज़ की हेल्प से कितना इजी कैलकुलेशन इसको कर दिया। 924 इसका आंसर हो जाएगा, करेक्ट है। तो अब बच्चों कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों को देता हूँ, ये आप मुझे कमेंट करके बताना कि इनके आंसर्स क्या होंगे। जैसे 98 का स्क्वायर या 104 इंटू 96, इसको हम किस फॉर्म में लिखें जिससे हमें आसानी से बिना ज़्यादा मल्टीप्लाई करते हुए आसानी से कैलकुलेशन हम कर सकते हैं। आई होप बच्चों सभी आइडेंटिटीज़ आपको अच्छे से क्लियर हुई होगी। वीडियो आप लोग के लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी बच्चों। Thank you for joining with us, thank you so much guys, thank you.